अस्सलाम वालेकुम जी, welcome है आप सबका Reda food factory YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों को सिखाऊंगी almond cake बनाना। सुपर सॉफ्ट Tea cake आप कैसे घर में तैयार कर सकते हैं, मुकम्मल गाइड करूंगी। घर में मौजूद चीज़ों से आप इतना अच्छा cake तैयार करेंगे कि आप बेकरी के cake भूल ही जाएंगे और हमेशा घर पे ही cake तैयार करेंगे। बहुत ही मज़ेदार सुपर Soft cake बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले चार अदद अंडे लिए। अंडे रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए, यानी फ्रिज में पड़े हुए नहीं होने चाहिए। एक बोल में अंडे डालेंगे। आधा कप और दो खाने का चम्मच यानी कि टोटल टेन टेबल स्पून मैंने कैस्टर शुगर ली है। बारीक चीनी आजकल मार्केट में आई हुई है। अगर आपके पास मोटे दाने वाली चीनी है तो आपने एट टेबल स्पून यानी कि आठ खाने का चम्मच डालनी है। बारीक चीनी टेन टेबल स्पून डलेगी और अगर मोटी चीनी है तो वो फिर आपने आठ खाने का चम्मच डालनी है। आधा कप इसके अंदर ऑयल ऐड होगा, सिंपल ऑयल जो हर घर में होता है। और अब बस आपने इसको बीट करना है। इन तीनों चीज़ों के अलावा अभी कुछ और ऐड नहीं होगा। मैं इलेक्ट्रिक बीटर से इसको बिल्कुल लो स्पीड पे अभी बीट करूँगी। पहले दो मिनट इलेक्ट्रिक बीटर से आपने लो स्पीड पे बीट करना है, फिर आहिस्ता आहिस्ता मीडियम स्पीड पे जाना है, फिर हाई स्पीड पे जाना है। और सबसे मेन बात, कुछ लोगों के पास ये मशीन नहीं होती, इलेक्ट्रिक बीटर नहीं होता, तो आप जो हैंड विस्क होता है ना हर घर में, उससे भी इसको बना सकते हैं, जो हाथ वाला बीटर होता है, तो कोई मसला नहीं है। तो बस इसको मैंने पाँच मिनट के लिए बीट किया। अब इसके साइड पे जो चीनी लग गई ना, उसको मैं स्पैचुला की मदद से नीचे कर रही हूँ ताकि वो दोबारा मिक्सचर में चली जाए और उसको मैं दोबारा से मिक्स कर रही हूँ। इस तरह लाजमी कीजिएगा, वरना चीनी cake में फिर मुंह में आएगी, वो फिर अच्छी नहीं लगेगी। तो इसीलिए इस पॉइंट पे दो मिनट मज़ीद इसको आपने बीट करना है। तो टोटल इसको मैंने सेवन मिनट्स के लिए बीट किया है। ये देखिए जी, बैटर बिल्कुल रनी सा तैयार हुआ है, पतला सा होता है, ये बहुत गाढ़ा नहीं होता और चीनी बहुत अच्छे से मिक्स होनी चाहिए। अब इसके अंदर जाएगा फ्लेवर, जिससे अंडे की स्मेल ख़त्म होती है। तो ये वनीला एसेंस आपको फोर्टी फाइव रुपीज़ में इजीली किसी भी अच्छे स्टोर से मिल जाता है, महंगा नहीं होता। बस आपने इसमें हाफ़ टी स्पून डालना है ताकि अंडे की स्मेल ख़त्म हो, बहुत ज़्यादा भर भर के चमचियाँ नहीं डालनी। और सबसे मेन इंग्रेडिएंट इसके अंदर जाएगा वन टेबल स्पून यानी कि एक खाने का चम्मच फ्रेश लेमन जूस, ताज़ा लीमू का रस। इससे cake बहुत ही सॉफ्ट बनता है, ये लाजमी डालना है। और ये वन टेबल स्पून सादा पानी है, रूम टेम्परेचर पानी जो पीने वाला होता है, सिर्फ एक चम्मच डलेगा। और अब बस ये तीनों चीज़ें डाल के आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, थोड़ा सा बस कि इतना मिक्स हो जाए। और अब बस ये देखिए जी, मज़ेदार हमारा ये मिक्सचर तैयार हो गया है, ऐसे मज़े का लग रहा है। और अब इसके अंदर डालेगा ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो उससे पहले एक छन्नी लेंगे और उसमें डालेंगे एक कप मैदा। मैदा बिल्कुल लेवल करके लेना है, भर भर के नहीं डालना और बिल्कुल लेवल करके लेना है। एक कप मैदा जाएगा, two teaspoon baking powder add होगा, जो चाय वाली चमचियाँ होती हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, ये जो स्पून्स और मैं कप्स यूज़ कर रही हूँ, ये मेजरिंग कप्स हैं, मेजरिंग स्पून्स हैं जो बेकिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं, तो आपने यही यूज़ करने हैं। आम खाने वाली चमचियाँ इस्तेमाल नहीं होंगी, फिर बेकिंग अच्छी नहीं होती। ये आपको ईज़िली किसी भी अच्छे स्टोर से मिल जाते हैं। तो बस मैं सब चीज़ों को छाना, मतलब दो ड्राई इंग्रेडिएंट डाले उसको छान के अब बीटर से पहले मैं थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ, अभी बीटर ऑन नहीं किया।
जैसे थोड़ा से ड्राई इंग्रेडिएंट अंदर चले जाएंगे तो फिर आपने बीटर ऑन करना है और बिल्कुल लो स्पीड पे इसको पंद्रह सेकंड के लिए मिक्स करेंगे कि इतना मिक्स करना है बेकिंग पाउडर और मैदा अंदर से मिक्स हो जाए। बहुत ओवर मिक्स आपने नहीं करना, वरना जो है बैटर बैठ जाता है। सख्त cake इसीलिए बनता है, कुछ लोग बहुत ओवर मिक्स करते हैं। तो इस पॉइंट पे बस ये साइड्स को इकट्ठा करें और आहिस्ता से मिक्स कर लें। तो देखिए जी स्मूथ सा बैटर, बिल्कुल फ्लोई बैटर बन के तैयार हुआ है। ये कुछ टिप्स होती हैं, अगर आप सुन लेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। और सारे इंग्रेडिएंट्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी ताकि आपको आसानी हो जाए cake बनाने में। और अब यहाँ पे बादाम लिए हैं मैंने, बारह से पंद्रह बादाम हैं, इनको आपने इस तरह से कट कर लेना है। अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात, कुछ लोगों की स्पीड इतनी नहीं होती कटिंग करने की, तो आपने ये बादाम पहले ही कट करके रख लेने, क्योंकि अगर आप आहिस्ता आहिस्ता दस मिनट लगा देंगे बादाम काटने में तो जो बैटर है ना उसमें जो बेकिंग पाउडर है वो असर करना छोड़ देगा, फिर आपका cake फूलेगा नहीं। मुझे तो यहाँ पे ज़रा स्पीड है, मैंने पाँच दो तीन मिनटों में बल्कि इसको ना कट कर लिया था, इसीलिए मैंने इस पॉइंट पर इसको कट किया। अगर आपकी स्पीड इतनी नहीं है तो आपने पहले ही कट करके बादाम रख लेने हैं। और बादाम ऑप्शनल है, सिंपल भी आप cake बना सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे मोल्ड लिया है, यानी कि cake का सांचा लिया है नौ बाय नौ इंच का। आप कोई सा भी cake मोल्ड ले सकते हैं, किसी भी शेप में, किसी भी साइज़ में, मतलब साइज़ नाइन या टेन इंच होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे मैंने उसमें ऑयल लगाया है, ऊपर एक कागज़ लगा रही हूँ क्योंकि हर किसी के पास बटर पेपर नहीं होता, इसलिए मैंने कागज़ का इस्तेमाल किया है। मैं हमेशा बेकिंग जो भी आपको cake सिखाती हूँ कागज़ ही उस पर लगाती हूँ, ठीक है। तो अब बस इस पर भी ऊपर ऑयल लगा देना है और अब ये बैटर डालने से पहले एक बार इसको मिक्स कर लें आहिस्ता से। और अब ये ज़बरदस्त सा बैटर डाल देंगे मोल्ड में। चेक करें कितना फ्लोई बैटर बन के तैयार हुआ है, रिबन के जैसा फ्लोई बैटर है और इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं नज़र आ रही। यही तरीका होता है बैटर बनाने का। अगर आपने मेरी टिप्स सुनी होंगी तभी आपका बैटर भी ऐसा ही बनेगा इंशाल्लाह। तो बस एक दो बार इसको ऐसे ऊपर से नीचे उठा के मारें, यानी टैप टैप करें। और अब इसके ऊपर डाल देंगे ये सब बादाम। तो देखिए बादाम डालने के ये है कि आपने ना बहुत ज़्यादा एक ही साइड पे बादाम नहीं डालने, वरना जो है ना cake एक साइड से फूल जाएगा, एक साइड से बैठ जाएगा, ठीक है, क्योंकि उस पर वज़न आ जाएगा बादाम का। तो ये बात का ख्याल रखना है, बस आपने बैलेंस पे सारे ऊपर ना इसके ऊपर बादाम डाल देने हैं। और अब इसको चलते हैं बेक करने की तरफ। मैंने एक बड़े साइज़ का पतीला लिया। जब मैंने cake का बैटर बनाना शुरू किया था मैंने पतीले को हल्की आंच पे प्रीहीट होने के लिए रख दिया था। और अब इस पतीले में मैं रख रही हूँ cake का मोल्ड। और मैं ज़रूरी बात बता दूँ, जो नीचे स्टैंड रखा है ना पतीले के और नमक डाला है, ज़रूरी आपने डालना है, वरना cake का जो पतीला या मोल्ड है ना वो जल सकता है, ठीक है। अब इसको ढक्कन से कवर करके बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर पूरे चालीस मिनट के लिए बेक करेंगे। यहाँ पे पूरे चालीस मिनट हो चुके हैं। माशाल्लाह से देखिए कितना Soft cake बन के तैयार हुआ है, कितने अच्छे से cake राइज़ हुआ है। और अब इस cake को आपने निकाल के ठंडा होने के लिए रख देना है। ओवन की टाइमिंग मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी कि ओवन में कितने टाइम के लिए बेक करना है।
अब बस आपने इसकी साइड्स को नाइफ़ की मदद से ऐसे अलहदा कर लेना है ताकि जब आप cake को मोल्ड से निकालें तो आसानी से बाहर निकल जाए। अगर आप इस तरह सेपरेट नहीं करेंगे नाइफ़ से तो फिर जब cake निकालेंगे वो टूट भी सकता है, तो इसलिए करना ज़रूरी है, ठीक है। तो बस अब आपने cake को जो है ना एक प्लेट में निकाल लेना, इस तरह से पलट देना है। और अब देखिए कितनी इजीली इसका मोल्ड हटता है। ये देखिए माशाल्लाह से सुपर Soft cake तैयार है। इसका पेपर उतारेंगे, बटर पेपर के बगैर भी cake बन जाता है, ओवन के बगैर, मक्खन के बगैर सुपर Soft cake तैयार है। इस सामने बिल्कुल आपके, कोई झूठ नहीं बोला मैंने। एक कप मैदे से आप दो बड़े cake तैयार कर लेंगे। देखिए ये आपके सामने है, दो cake इससे तैयार हो जाते हैं एक ही मोल्ड में। इस तरह से दरमियान से कट करें और फिर एक एक इंच का फासला रख के आपने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये cake आप एक हफ़्ते तक स्टोर कर सकते हैं। अपने मेहमानों के आए पे आप उन्हें चाय के साथ सर्व करें, कोई कह नहीं सकेगा कि आपने घर पे बनाया है। और फिर आप मुझे दुआएं देंगे। आपने वीडियो को लाइक करना है, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करना है ताकि मेरी हर आने वाली नई रेसिपी आप तक पहुंच सके। मैंने और भी काफ़ी cake सिखाए हैं आपको, मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।